अस्सलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टू मै चैनल दोस्तों आज की वीडियो सिन्द पुलीस कराची रेंज 480 और 490 से मुतालिक हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि एप्लिगेशन स्टेटस जो है वो शो हो गया है लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनकी प् आँगा कि जिस तरह आप जो है अपनी उस प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं आप देख सकते हैं दोस्तों गूगल के ओपर आपने लिखना है पीटीएस कॉंटेक्ट फॉर्म जब आप पीटीएस कॉंटेक्ट फॉर्म लिखेंगे तो नंबर बन ऑप्शन को आप क्लिक सामने पीटीएस कॉंटेक्ट फॉर्म आजाएगा दोस्तों इसके अंदर आपने सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है सब्जेक्ट केटिगरी अपना नाम फादर नेम डेट ऑफ बर्स और इसके अंदर तमाम अपने जो है कॉंटेक्ट नंबर पोस्टल एडरेस प्रोजेक्ट नेम और तमाम अपनी जो डीटेल्स हैं उसको आप फिल करेंगे दोस्तों आप फिल करने के बाद लास्ट फिजो आप डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं यहां पर आपने उनको मसला बताना है कि आपका रिकॉर्ड नौट फाउंड आ रहा है या फिर आप जो है वो फी चला लगाना भूल गए थे या फिर नईसी नहीं लगाई जो भी आपका रीजन है आपने पी टीएस को बताना है आप जैसे ही इस फरम को पूरा फिल कर लेंगे तो आपको सब्मिट बटन नजर आएगा दोस्तों आप उस सब्मिट बटन को जैसे ही क्लिक करेंगे आपका यह PTS के पहुँच जाएगी दोस्तों कल जो है ये contact form आ चुका है और इसके total जो days है तीन दिन होते हैं आज और कल जो दोस्तों यारा तारीक जो है इस contact form की last day है तीन दिन के अंदर अंदर इसको fill करने के बाद आपने PTS के पास भीजना है तो वो तमाम candidates जिनका issue आ रहा है आप इ PTS को send करेंगे क्यूंके दोस्तों अगर आपने कल तक इसको नहीं किया तो फिर PTS जो है वो आपका form जो है cancel कर देगा और आपको running में फिर नहीं बुलाया जाएगा दोस्तों इसके साथ-साथ अगर आपका कोई और issue है तो आप देख सकते है PTS के headquarter का ये number है 051-1111-11187 आप यहां पर contact करेंगे तो आपका जो भी issue है वो आपको guide कर देंगे कि आपने किस तरह उसको हल करना है इसके साथ-साथ दोस्तों आप इसको जल अजल कर तक भर दें क्योंकि एक हफ़ते के अंदर 17 या 18 फरवरी को तमाम candidates की slip ने रनिंग की आ जाएंगी तो आप दोस्तों कल लाजमी कल तक आप लोग इसको fill करने के बाद सेंड करने क्योंकि कल के बार आपका PTS contact form accept नहीं होग तो दोस्तों आप मेरे चैनल पर नजर रखें जैसे ही रनिंग की डेट या सिलिप आएगी मैं अपने चैनल के जरी आपको जरूर बताऊंगा